तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। और आज की वीडियो काफी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड काफी ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं कंपैरिजन लेकर आया हूं दो ऐसे बजट स्मार्टफोन का जिनका प्राइस आपको लगभग सेम ही देखने को मिल जाता है, लेकिन फीचर्स की अगर बात करी जाए तो भाई काफी ज़्यादा अंतर आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे जो पहला फोन है ये हमारे पास ओप्पो का ए अड़तीस, और दूसरे फोन की बात करें तो ये आपको मिल जाता है आईटेल का एस ट्वेंटी थ्री प्लस वाला फोन। प्राइस आपको लगभग दोनों फोन का सेम ही मिल जाता है, आपको तेरह हज़ार रुपये के अराउंड में दोनों ही फोन आपको देखने को मिल जाते हैं। बट इस प्राइस में भाई जो फोन में डिफरेंस वगैरह है ना वो आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है। फोन जो है आप देख सकते हो लुक डिजाइन ये आपको मिल जाता है ओप्पो का ए अड़तीस फोन, जिसमें आपको वेरिएंट मिलता है चार जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज सेम प्राइस में। जबकि आपको itel S23plus वाले फ़ोन्स की अगर बात करी जाए इसके वेरिएंट की तो आठ जी बी रैम और आपको जो है दो सौ छप्पन जी बी आपको स्टोरेज, यानी कि आपको ओप्पो ए अड़तीस के मुकाबले में आपको सारी चीज़ें इसमें डबल देखने को मिल जाएंगी। तो ये चीज़ मुझे भाई काफ़ी बढ़िया लगी। अगर आप दोनों फोन्स में से कोई सा भी फोन यहाँ पर परचेस करने की सोच रहे हैं तो ये वाली वीडियो आप पहले पूरी देख लेना, क्योंकि मार्केट में जब सेम प्राइस पे आपको काफ़ी सारे फोन्स आपको देखने को मिलते हैं तो तब आपके माइंड में भाई कहीं ना कहीं कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है कि हमें कौन सा फोन जो है परचेस करना चाहिए, क्योंकि आप जल्दबाजी में भाई फिर बेकार फोन जो है परचेस कर लेते हो, फिर आपको बाद में पछताना रह जाता है। तो भाई इसीलिए मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आता हूँ कंपेरिजन की, तो भाई वीडियो को पूरा देखा करो। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियो मेरे चैनल पर भाई डेली आती रहती है नई नई वीडियोज़, जिससे कि आपको भाई थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं फायदा होने वाला है, ठीक है। और वीडियो को साथ ही लाइक कर दिया करो। तो दोनों फोन का कंपैरिजन करते हैं। चलिए यहाँ पर देखो सेम प्राइस मिल रहा है, तो यहाँ पर जो वेरिएंट में काफी डिफरेंस है, इसमें आपको चार जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी है। आईटेल वाले फोन में आपको आठ जीबी और आपको दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज है, यानी कि आपको कम स्टोरेज भी है और आपको ज़्यादा स्टोरेज भी है। लेकिन इसके साथ साथ आपको जो है और क्या क्या फीचर्स आपको प्रोवाइड होने वाले हैं आईटेल वाले फोन्स में और आपको ओप्पो वाले फोन्स में, चलिए वो मैं आपको दिखाता हूँ। क्योंकि कैमरे की बात करी जाए तो बैक में आपको दोनों ही फोन्स में सेम कैमरा मिल जाता है पचास मेगापिक्सल का। क्या वो सच में काम करने वाला है दोनों ही फोन्स में, क्या डिफरेंस मिलने वाला है कैमरे में, उसके बारे में मैं बात करने वाला हूं। तो चलिए चलते हेड कैमरे में दिखाता हूं दोनों ही फोन्स का लुक डिजाइन आपको कौन से फोन्स का ज्यादा बेटर मिल जाता है, वो चीज भी हम देखने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो ये दोनों फोन हमें आपको देखने को मिल जाते हैं कुछ इस तरीके के लुक डिजाइन तो काफी कमाल के। यहाँ पर अगर बात करें itel S23 plus वाले फोन्स की तो इसका लुक भी आपको काफ़ी कमाल का मिल जाता है, आईफोन जैसी फीलिंग्स आपको ये फोन जो है निकाल करके देता है। वहीं पर अगर बात करें ओप्पो का ए अड़तीस जो हमारे पास फोन आता है, इसका लुक डिजाइन भी काफ़ी कमाल का मिल जाता है। दोनों ही फोन्स में आपको बैक कैमरे में सेटअप की अगर बात करी जाए तो आपको 50 मेगापिक्सल का आपको डुअल कैमरे का सेटअप आपको देखने को मिल जाता है दोनों ही फोन्स में, जो कि मैं आपको कैमरा टेस्ट अभी दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके परफॉर्मेंस है वो निकाल करके दिखाने वाले दोनों फोन्स। तो कैमरे का डिजाइन आप देख सकते हो कौन से फोन का जो कैमरे का लुक है डिजाइन है वो आपको ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, वो मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बता देना, क्योंकि प्राइस सेम है तो भाई सारी चीज़ें आपको जो है बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि कौन सा फ़ोन में आपको ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस मिलने वाली है, कौन से फ़ोन का लुक काफ़ी बढ़िया है। तो यहाँ पर आप चीज़ें नोट करते रहना। देखो अगर बात करी जाए स्टोरेज की और रैम की तो आपको itel S23plus वाला फ़ोन ज़्यादा बेटर है, आठ जी बी रैम है और दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज है। वहीं पर ओप्पो वाले फ़ोन में अड़तीस में चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज। तो अगर आप रैम और स्टोरेज आपको ज़्यादा चाहिए तो भाई itel S23plus सबसे बेस्ट रहने वाले। वहीं पर लुक और डिज़ाइन यहाँ पर आप कंफर्म कर सकते हो कि कौन सा फ़ोन का जो लुक है डिज़ाइन आपको दोनों ही फोन में से बढ़िया लग रहा है। यहाँ पर अगर लुक डिज़ाइन की बात करें तो भाई कुछ को जो है आईटेल का एस प्लस वाला फ़ोन ज़्यादा पसंद आएगा, तो कुछ को भाई ओप्पो का भी पसंद आ सकता है। तो वो भाई आपकी अपनी अलग अलग पसंद है, सबकी अलग चॉइस है। वहीं पर बात करें पहले बॉक्स के कंटेंट की, तो दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको जो है चार्जर मिल जाता है कुछ इस तरीके का। तो ओप्पो वाले फ़ोन्स में यहाँ पर आप देखोगे तो चार्जर थोड़ा सा बढ़िया मिल जाता है, तैंतीस वाट का चार्जर मिलता है। ओप्पो वाले फ़ोन्स के साथ थर्टी थ्री वोट के फास्ट चार्जर मिलता है, जबकि आपको आईटेल के साथ जो आपको चार्जर मिलता है ना, ये आप देखो तो ये मिलता है आपको अट्ठारह वाट का। वैसे फास्ट चार्जिंग में आता है बट ये आपको अट्ठारह वाट का मिलता है और इसके साथ आपको थर्टी थ्री वोट का एक फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है। तो चार्जर में आप डिफरेंस देख ही सकते हो कितना ज़्यादा होने वाला है। और वहीं पर बात करें तो केबल्स की, तो दोनों ही फ़ोन्स में आपको टाइप सी केबल मिल जाते हैं, तो ये चीज़ तो दोनों ही फ़ोन्स के लिए सेम रहने वाली है, तो इसमें कोई भी डिफरेंस वगैरह नहीं है। तो केबल तो दोनों ही फ़ोन्स में आपको टाइप सी का मिल जाता है। वहीं पर अगर बात करें दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको जो है बॉक्स के अंदर यहाँ पर केस मिल जाते हैं, ट्रांसपेरेंट केस है दोनों के अंदर। यहाँ पर जो आपको देखने को मिलता है आईटेल में, इसमें आपको हार्ड प्लास्टिक वाला केस मिल जाता है देखने को, तो ये चीज़ आप देख सकते हो आईटेल के साथ कुछ इस तरह केस है, क्योंकि इस वाले फ़ोन्स में जो है डिस्प्ले की वजह से ये केस आपको ट्राई इस तरीके का मिलता है, क्योंकि इसमें आपको जो है डिस्प्ले जो है ना थ्री डी कर्व डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है। वहीं पर अगर बात करी जाए हमारे पास जो आता है ओप्पो की तरफ से यहाँ पर केस, ये ट्रांसपेरेंट केस है बट इसकी जो क्वालिटी वो काफ़ी प्रीमियम है और ये काफ़ी सॉफ्ट केस आपको देखने को मिल जाता है। तो बॉक्स में आपको कुछ इस तरह की जो चीज़ें थी वही आपको देखने को मिल जाती है। बट अब बात करें फ़ोन्स पे, आपने लुक डिज़ाइन तो देख ही लिया होगा और आपको पसंद भी आ गया होगा कि कौन सा फ़ोन जो हमें लेना चाहिए। वहीं पर दोनों ही फ़ोन्स की अगर बात करी जाए तो दोनों ही फ़ोन्स में आप देखो वॉल्यूम अप डाउन मिल जाते हैं, जबकि आपको ओप्पो वाले जो फ़ोन है ए अड़तीस, इसमें आपको जो है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट आपको देखने को मिलता है। लेकिन itel S23plus वाले फ़ोन्स में ये चीज़ आपको थोड़ी सी एडवांस देखने को मिल जाती है और ये जो फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको देखने को मिल जाता है इस वाले फ़ोन्स के अंदर। तो ये चीज़ में भाई काफ़ी बढ़िया लगी, काफ़ी एडवांस चीज़ें है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर तो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। तो फिंगरप्रिंट के मामले में तो आपको itel S23plus की तरफ ही जाना चाहिए, क्योंकि एडवांस चीज़ें हैं, काफ़ी बढ़िया रहने वाली है। जबकि आपको ओप्पो वाले फ़ोन्स में यहाँ पर आपको साइड माउंटेड मिलता है, तो ये तो आपको भाई तो थोड़ी सी चीज़ें देख सकते हो आप, ये एडजस्ट है। तो जो डिस्प्ले का वो काफ़ी अलग ही रहने वाला है, स्वैग रहने वाला है अपना एक अलग। वहीं पर बात करें यहाँ पर नीचे देखोगे तो आपको जो है आपको जो है स्पीकर मिल जाता है, type C charging port, mic और आपको थ्री पॉइंट फाइव और हेडफोन आपको जैक देखने को मिल जाता है ओप्पो वाले फ़ोन्स में। और आपको जो है यहाँ पर आईटेल वाले में सिम स्लॉट मिल जाती है, क्योंकि इसमें आपको जो है थ्री पॉइंट फाइव को ऑडियो हेडफोन जैक नहीं मिलता है, टाइप सी ही आपको देखने को मिल जाता है। टाइप सी के अंदर आप जो है एयरफोन लगा सकते हो कन्वर्टर वगैरह लेकर के, तो वो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, क्योंकि इसमें आपको जो है देख सकते हो पोर्ट वगैरह नहीं मिलते हैं। जबकि इस वाले फ़ोन में आपको जो है साइड माउंटेड जो साइड में देख रहे हो ना, ये सिम स्लॉट वगैरह देखने को मिल जाती है, तो ये चीज़ आप देख सकते हो। वहीं पर अगर बात करें दोनों ही फ़ोन्स के यहाँ पर, तो मैंने यहाँ पर ऑन कर लिया दोनों ही फ़ोन्स को। तो दोनों ही फ़ोन्स में अगर बात करी जाए कैमरों की, तो कैमरे के मामले में अगर दोनों ही फ़ोन्स आप देखोगे तो फ्रंट में जो है भाई काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर सबसे पहले बात कर ली जाए itel S23plus वाले फ़ोन्स की, तो इसमें आपको जो फ्रंट कैमरा मिलता है 32 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा मिल जाता है, जो कि मिलता है पंचोल में, जो कि भाई काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है देखने में। देख सकते हो पंचोल कैमरा कुछ आपको इस तरीके देखने को मिल जाते हैं, तो ये चीज़ मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। वहीं पर बात करें oppo A38 में सेम प्राइस होने के बाद भी इसमें जो कैमरा मिलता है आपको फ्रंट में, ये आपको मिलता है भाई नोच में। तो नोच में भाई ये पहले चलता था, बट अब जो है ज़्यादातर जो फ़ोन है पंचोल कैमरा निकाल लें इससे भी कम प्राइस में, बट इसमें आपको देखोगे तो पंचोल में नोच में कैमरा है, पंचोल में आपको देखने को नहीं मिल रहा है।
तो और जो कि इसमें आपको मिलता है फाइव मेगापिक्सल का, जबकि उसमें आपको थर्टी टू मेगापिक्सल का कैमरा है। फ्रंट में आपको दिखाने वाला हूँ फोटोज़ वगैरह, कौन सा फ़ोन आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाला है, कौन से फ़ोन में कैमरा जो है काफ़ी बढ़िया रहेगा, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। वहीं पर अगर बात करी जाए डिस्प्ले की, तो दोनों पहले तो मैं ब्राइटनेस दोनों को बराबर कर लेता हूँ, तो क्योंकि इसकी ज़्यादा कम हो रही है। अगर वहीं पर बात करी जाए दोनों फ़ोन्स में डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले देखो आपको जो है ओप्पो वाले ए अड़तीस फ़ोन में थोड़ी छोटी मिल जाती है, क्योंकि ये जो आप डिस्प्ले देख रहे हो इसमें ये मिलती है आपको सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स इंच की आपको एच डी डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है। बट ये है कि डिस्प्ले के अंदर आपको जो है नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट आपको देखने को मिल जाता है डिस्प्ले के अंदर, लेकिन डिस्प्ले आपको एच डी मिलती है और काफ़ी छोटी डिस्प्ले। वहीं पर बात करी जाए itel S23plus वाले फ़ोन्स की, तो इसमें जो आपको डिस्प्ले मिल जाती है ये मिलती है आपको सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच की फुल एच डी प्लस आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, और ये मिलती है आपको थ्री डी कर्व्ड, जो कि भाई आप देखोगे तो साइड से काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम आपको फील जो है यहाँ पर देने वाली है। तो ये चीज़ आपने देखा होगा कि थ्री डी कर्व डिस्प्ले जो भाई महंगे फ़ोनों में आती है, बट ये इतने सस्ते फ़ोन में आपको देखने को मिल जाती है और काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि डिस्प्ले के अंदर आपको एक एमोलेड पैनल भी आपको देखने को मिल रहा है, बट इसमें आपको नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट नहीं मिलता है, सिक्सटी हर्ट्ज का ही मिलता है। तो ये चीज़ आपको चलाने में भी काफ़ी मज़ा आने वाला है, बट ऐसा नहीं है कि हाँ इतना ज़्यादा वो चल रहा है, मैंने चलाया, काफ़ी यूज़ करा है और काफ़ी बढ़िया जो है अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के यहाँ पर आपको दे देगा। इसी के बाद अगर यहाँ पर हम बात करें, आप देखते हो इसमें जो आपको फिंगरप्रिंट सेंसर है, इसमें आपको डिस्प्ले में मिल रहा है, इसमें आपको साइड में मिल रहा है, ये बहुत बड़ा एक एडवांटेज आपको देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले के मामले में अगर बात करी जाए तो भाई आईटेल का सबसे बेस्ट फोन मुझे अभी तक का ये लगा है, क्योंकि इसकी जो डिस्प्ले है आप भाई काफ़ी महंगे फ़ोनों से भी जो है आप कंपेयर कर सकते हो, बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार तक के फ़ोनों से जो है आप इसको कंपेयर करोगे तो काफ़ी बढ़िया चीज़ें रहने वाली है, क्योंकि इसमें आपको H D plus H D display है, इसमें आपको जो है आपको एच डी प्लस है, साथ ही एमोलेड पैनल है और थ्री डी कर्व डिस्प्ले है, तो इसका एक अलग ही मज़ा है। वहीं पर दोनों ही फ़ोन्स की अगर बात करें आपको बैटरी के मामले में फ़ोन अगर आप ले रहे हो तो दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको पाँच हज़ार की बैटरी मिल जाती है, बट चार्जर आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस देखने को मिल जाता है। आईटेल के साथ आपको अट्ठारह वाट का मिलता है, ओप्पो के साथ आपको जो है थर्टी थ्री वाट का चार्जर देखने को मिल जाते हैं। तो बैटरी तो आपको सेम ही देखने को मिल जाती है, बट चार्जिंग का जो टाइम है ना वो आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस देखने को मिल सकता है। अगर बात करें इसके कैमरे की तो बैक में आपको दोनों फ़ोन में पचास मेगापिक्सल कैमरा है। तो कुछ मैंने फोटोज़ वगैरह भी लिए हैं यहाँ पर, जो मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन से फ़ोन्स में जो है किस तरीके से फोटोज़ वगैरह आती है। लेकिन अब यहाँ पर पहले उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि दोनों ही फ़ोन्स में यहाँ पर चलिए सेटिंग्स में जाकर के दिखाता हूँ आपको, दोनों फ़ोन्स की सेटिंग को ओपन करता हूँ। तो सेटिंग्स को मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद अबाउट फ़ोन को ओपन करते हैं नीचे, और यहाँ पर देखोगे तो अगर आप गेमिंग के लिए फ़ोन ले रहे हो तो दोनों ही फ़ोन्स में जो गेमिंग की परफॉर्मेंस है वो आपको अलग अलग देखने को मिल सकती है। क्योंकि देखो आपको itel S23plus वाले फ़ोन्स में जो इसमें प्रोसेसर मिलता है ना, इसमें मिलता है आपको यूएनओसी का टी छः सौ सोलह का, और इसकी गेमिंग टेस्ट वाली वीडियो मैंने डाल रखी है, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के देता है। जबकि आपको ओप्पो ए अड़तीस वाले फ़ोन्स में इसमें जो मिलता है ना प्रोसेसर देखोगे तो यहाँ पर आपको जो है मीडियाटेक का हेलो जी एटी फाइव का आपको देखने को मिल जाता है फ़ोन्स के अंदर। तो ये देख सकते हो आप, तो ये फ़ोन आपको जो है जी एटी फाइव का जो गेमिंग प्रोसेसर निकाल के देता है। तो इसमें जो है आप गेमिंग वगैरह भी काफ़ी सही खेल सकते हो। दोनों ही फ़ोन्स में जो है एवरेज गेमिंग रहने वाली है, ज़्यादा इतनी बढ़िया भी नहीं बोलूँगा कि दोनों फ़ोन्स में हाँ काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। तो गेमिंग के मामले में आपको उन्नीस बीस का अंतर देखने को मिल सकता है, बट खेलने में जो एक्सपीरियंस है वो थोड़ा बहुत आप देख सकते हो, क्योंकि इसमें आपको नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश मिलता है, इसमें आपको जो है थ्री डी कर्व डिस्प्ले मिलती है, तो वो थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस जो है वो आपका थोड़ा बहुत अलग हो सकते हैं। दोनों ही फ़ोन के अंदर आपको पाँच हज़ार की बैटरी मिल जाती है, एंड्रॉइड वर्जन जो है आपको थर्टीन मिलता है, तो इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, बट वही चीज़ है आपको जो है भाई रैम्स वगैरह की होने वाली है, तो ये चीज़ आप देख लेना पहली। तो अब बात करते हैं हम दोनों, मैंने दोनों ही फ़ोन्स में देखो एक सेम वीडियो डाली हुई है जो एच डी की है, तो दोनों ही फ़ोन्स में से कौन सा जो फ़ोन है वो अच्छे से यहाँ पर जो है देखते दिखाते हैं वीडियो। तो मैं यहाँ पर पहले तो गैलरी फ़ोटो के अंदर मैंने यहाँ पर अभी डाली है, तो सबसे पहले मैं इसको कर लेता हूँ और यहाँ पर देखो वीडियो मैं दोनों ही फ़ोन्स में चला लेता हूँ, ठीक है। तो मैंने दोनों ही फ़ोन्स में यहाँ पर कलर्स वगैरह के लिए मैंने वीडियो चलाई है, दोनों की साउंड म्यूट कर लेता हूँ मैं, और ये मैंने वीडियो चला दी है स्टार्टिंग, और मैं इसको ऊपर से स्क्रीन रोटेट कर लेता हूँ और ब्राइटनेस मैंने फुल कर दिया इसकी भी, और इस वाले फ़ोन्स की भी मैंने जो है ऊपर से ब्राइटनेस को पहले फुल कर लेता हूँ, ब्राइटनेस फुल, और इसको ऑटो रोटेट से हटा दिया मैंने, ठीक है। तो यहाँ पर आप कलर्स वगैरह अगर आप देखोगे दोनों ही फ़ोन्स में तो साफ साफ आपको डिफरेंस वगैरह देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरीके का। तो ये पहले तो सेम उस पर कर लेता हूँ मैं इनको दोनों को। तो यहाँ पर आप, आप देख सकते हो आपको जो कलर्स वगैरह ना ये आपको दिख जाएंगे अब। तो यहाँ पर आपको जो है साफ साफ कलर्स वगैरह दिख रहे होंगे। तो नीचे वाले फ़ोन्स की जो स्क्रीन है ना मैं इसको थोड़ी सी और बड़ी कर लेता हूँ अभी फ़िलहाल के लिए। तो इसको यहाँ से कर लेते हैं इसको, और इसका साइज जो है फुल कर लेते हैं अब, ठीक है। इसको स्टॉप कर लेते हैं, ज़्यादा आगे पहुँच रही है अभी। तो देखो ये जो है भाई थोड़ा बहुत यहाँ पर आपको डिस्प्ले जो कंपैरिजन वगैरह है वो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो दोनों की जो डिस्प्ले है वो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की देखने को मिल जाती है। कलर्स वगैरह आप देखोगे तो काफ़ी डिफरेंस वगैरह आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि आपको जो थ्री डी कर्व डिस्प्ले है साथ ही एमोलेड पैनल है, तो उसमें ये चीज़ आपको जो है थोड़ी सी अट्रैक्टिव करेंगी। तो ऊपर वाले फ़ोन्स में यहाँ पर आप देखोगे तो थोड़ा बहुत कंटेंट जो है ज़्यादा एच डी में डालोगे तो भाई वो चिपक करके चलेगा, क्योंकि ऊपर वाली जो डिस्प्ले है ओप्पो वाले फ़ोन्स की ये आपको एच डी मिलती है, जबकि इसमें आपको जो है फुल एच डी प्लस आपको डिस्प्ले मिल जाती है, एच डी प्लस डिस्प्ले, और साथ ही आपको एमोलेड पैनल मिलता है। फुल एच डी प्लस में भाई डिफरेंस वगैरह होता है, तो कलर्स वगैरह भी यहाँ पर आप देखोगे तो डिफरेंस वगैरह आपको जो है देखने में लग सकता है। तो ये तो डिस्प्ले की बात थी, तो डिस्प्ले के मामले में तो भाई आपका itel S23plus वाला फ़ोन काफ़ी बेटर रहने वाला है। लेकिन अब बात कर लेते हैं हम दोनों फ़ोन्स में अगर कैमरे की, तो कैमरे के मैंने कुछ सैंपल्स वगैरह लिए थे, तो मैं अब आपको कैमरे के सैंपल्स दिखा देता हूँ। कुछ फोटोज़ वगैरह मैंने यहाँ पर शूट करे थे, तो अभी ये मैं आपको कैमरा दिखा देता हूँ इसका। तो ये मैंने देखो फोटोज़ वगैरह यहाँ पर जो शूट करे थे, ये मैंने फ्रंट कैमरे से क्लिक किए थे और ये बिना किसी पोर्ट्रेट मोड के थे। तो itel S23plus वाले फ़ोन का कैमरा देख सकते हो आप कितना ज़बरदस्त है। और यहाँ पर जो है आप ओप्पो वाले फ़ोन से जो है ए अड़तीस से फोटो क्लिक करते हो ना सेल्फी कैमरा, तो यहाँ पर आपको जो रेड टून्स वगैरह है ये डाल देता है, देखोगे जूम करोगे, और इस वाले फ़ोन में भाई काफ़ी नेचुरल फोटो आपको देखने को मिल जाती है। अगर बात करिए कैमरे की, तो यहाँ पर आपको itel S23plus वाले फ़ोन का जो कैमरा है ना भाई काफ़ी ज़्यादा बेटर आपको देखने को मिल जाता है कंपेयर टू oppo A38 के मुकाबले में। तो यहाँ पर दोनों ही फोन में डिफरेंस वगैरह देख सकते हो, काफ़ी नेचुरल कलर है। इसके बाद मैंने जो है एक फोटो और क्लिक क्लिक किया यहाँ पर, जो कि पोर्ट्रेट मोड में था, और पोर्ट्रेट मोड में आप फोटो वगैरह देखोगे तो काफ़ी क्लियर फोटो आपको दिखाई देगी। तो यहाँ पर मुझे काफ़ी बढ़िया चीज़ें लगी।
itel S23 plus वाले फ़ोन्स में फ्रंट कैमरे के मामले में, क्योंकि यहाँ पर जो है ओप्पो वाला फ़ोन जो है भाई चेहरे पर रेड टोन सी डाल देता है, जिससे यहाँ पर देखो जो फेस वगैरह है वो काफ़ी रेड हो जाते हैं। इसके बाद मैंने बैक कैमरे से फोटो क्लिक किया तो यहाँ पर मुझे सेम डिफरेंस वगैरह लगा, इतना ज़्यादा खास अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि दोनों ही फ़ोन में बैक में पचास मेगापिक्सल का कैमरा है। तो डिफरेंस वगैरह आप देख सकते हो यहाँ पर, ये बैक कैमरे का था बिना पोर्ट्रेट मोड के, और ये था बिना पोर्ट्रेट मोड के, ये चीज़ देख सकते हो, और ये था भाई पोर्ट्रेट मोड में। तो पोर्ट्रेट मोड में आप देखो दोनों ही फोन्स में, और यहाँ पर जो itel S23 plus का पोर्ट्रेट मोड है ना वो काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी अच्छे से एडजस्ट करता है, काफ़ी अच्छे जो नेचुरल कलर है वो यहाँ पर निकाल के देता है। तो आप जूम करोगे तो कुछ इस तरह के जो फोटोज़ वगैरह है वो आप यहाँ पर देख पाओगे। तो यहाँ पर जो है आपको साफ साफ डिफरेंस दिख रहा होगा कि कौन से फ़ोन्स का जो कैमरा है वो काफ़ी बढ़िया है। और मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर मुझे काफ़ी बढ़िया चीज़ें लगी, कलर्स वगैरह देखोगे तो आईटेल के अंदर यार मुझे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस लगी। और इसका मैं जो मैंने कैमरा टेस्ट है डिटेल्स में डाल रखा है, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है और काफ़ी सारे फ़ोनों से मैंने जो इसका कंपैरिजन है वो यहाँ पर कर रखा है। तो आप जाकर के देख लेना अगर आपने नहीं देखा है, अगर आप इस वाले फ़ोन को लेने की सोच रहे हैं तो। तो बाकी इन दोनों फ़ोन्स का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से जाकर आप परचेस कर सकते हो, काफ़ी डिस्काउंट चल रहा है इस टाइम पे। तो दोनों फ़ोन्स पे आप देख लेना एक बार जाकर के। और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। और इन दोनों फ़ोन्स का आप कोई भी जो वीडियो चाहते हो कंपेयर की तो आप मुझे बता देना, मैं आपके लिए लेकर के आ जाऊँगा। बाकी वीडियो पसंद आए तो भाई लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।